नमस्कार दोस्तों देखे जब आप ताकतवर लोगों से सवाल करते हैं न और जब आप सच की लड़ाई लड़ते हैं तो आपके रास्ते में जबरदस कटिनाई आती है आपको याद होगा कुछ दिनों पहले मेरे फोन नमबर को सारवचनिक कर दिया गया था और मेरे बारे में एक दुश्प्रचार किया गया था कि साहब अभिसार शर्मा एक देश दो ही है तो लगातार साढ़ घंटों तक मेरा फोन बचता रहा मुझे कालियां दी जाती रही उसका परिणाम ये हुआ कि मैंने फिर चार लोगों को गिरफतार भी कराया अब एक नया प्रचार आया है दोस्तों प्रचार ये है दोस्तों आपको याद होगा कल ही हमारा शो आया है मोदी के हाथ से फिसलता उनका गड़ हम पश्य में उत्तर प्रदेश गये थे वहाँ पर पांच लोग सभा सीटों का हमने मुआयना किया था और हमने पाया था कि 2014 जैसे हालात नहीं है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के लिए मुश्किल है मैं गाउं बेगराजपूर गया था जो कि मुझफर नगर में है और वहाँ पर मैंने एक बुजर्ग से बात की और वह बुजर्ग मुझे बता रहा था कि किस तरह से फैक्टरी से जो निकलता सहर है वो उनके खाने में जाता है और जिन्दिया की जिन्दिया बरबाद हो रही है इसी पर मैंने आज से कई सालों पहले जब मैं A.V.P. नियूज में था मज्या अभी भी मुबाइच खड़िए क्या दद्दा क्या दिखा रहे है आप मुझे की कारना में में मालिकों सरकार में आइकोंट में मुगदमा करा दिया और उसके बाद सचीव को पढ़ा दिया मैंने पैसे बढ़ाँगा और उसके बाद एक महिना में लेट चला इसी वज़े सा किसानों को बहुत बड़ी समाश्या हुई है तो आप देखी यहां समस्याएं मूभाहे कहीं एक तरफ जिसे कह सकते हैं, गन्ना की समस्या है, कहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं, लोगों के स्वास्त की समस्या है, इनसान करे तो करे क्या अब इस क्लिप का आंशिक हिस्ता इस्तिमाल करके मेरे खिलाफ ये प्रॉपगांड़ा चलाया गया कि अभिसार शर्मा जो है इस गरीब गांवाले को रिश्वत दे रहा है, आपने उस वीडियो में देखा दोस्तों कि वो न्यूस पेपर क्लिपिंग थी, मगर मेरे खिलाफ बीजेपी के आईटी सेल ने जूटा प्रॉपगांड़ा ये चलाया कि मैंने उसको रिश्वत दिय और इनमें जो चलाने वाले लोगों में ये प्रमुक नाम है, ये हैं विकास पांडे चौकिदार, ये भारती जनता पार्टी के आईटी से जुड़े हैं, ये वो शक्स हैं जो ट्विटर हेटकॉर्टर के बाहर आये थे, कि हमें किस तरह से टार्गेट किया जा रहा है, ब कोई प्रोपगांडा नहीं होता है, ये बीजेपी का आईटी सेल नहीं है, ना सिर ना इस सरकार के अच्छे दिन हैं, कि आप कुछ भी कहलें, अनाव शनाब बोल दें और जनता को मूर्ख बना दें, इसके लावा ये और शक्स हैं, शौकिदार शशांक सिंग, और फिर य ये शक्स है, जिसका नाम बीन यूमर है, मगर इसका असली नाम है विने शर्मा, ये तमाम लोग हैं, जो मेरे खिलाफ जूट प्रसारित कर रहे हैं, आप इन लोग के ट्विटर हैंडल्स देख चुके हैं, मैं इनके खिलाफ कारवाई करूँगा, इसलिए करूँगा दोस क्योंकि जब जूट सामने हो, तो उसे आप जाने नहीं दे सकते हैं, उसे आपको चुनौती देनी पड़ेगी, और मैं इने चुनौती दूँगा, कानून के दायरों में, क्योंकि अगर तुम्हारे पास प्रमान था, तो वो तो तुम पेश नहीं कर पाए, उल्टा मैंने आपके सामने प्रमान पेश कर दिया है, उसके लिए हम क्या रहे हैं, इस बेबसी को समझना होगा, क्योंकि आज से कुछ सालों पहले, मैं खुद आया था यहां पर रिपोर्ट करने, वो समस्य अभी भी मुबाई खड़िये, क्या दद्दा क्या दिखा रहे हैं आप मुझ सरकार ने, और उसके बाद सचीव को कह दिया, कि मोधी जी ने बढ़ा दिया, मैं नहीं पैसे बढ़ाँगा, और उसके बाद एक महिना मील लेट चला, इसी वज़े सका किसानों को बहुत बड़ी समस्या हुई हो, तो आप देखिए, यहां समस्या हैं, मुबाहे खड़ी ह समस्या हैं, सारी समस्या हैं, दूसर जुड़ी हैं, कहीं एक तरफ जैसे कह सकते हैं, गन्ना की समस्या है, कहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं, लोगों के स्वास्त की समस्या हैं, इनसान करे तो करे क्या, मगर मैं जानता था दोस्तों कि जब आप कुछ ताकतवर लोगों से सवाल करते हैं तो उसका आपको खम्याजा भी भुगतना पड़ता है जिसके लिए मैं तैयार हूँ क्योंकि मैं जनता की आवाज हूँ क्योंकि मैं लोगों के मुद्दे लाता हूँ क्योंकि हम जानते हैं कि पिछले तीन सालों से क्या हो रहा है मुक्यधारा की मीडिया अपने चैनल्स में सिवाए जूट के सिवाए हिंदू-मुसलिम समवाद के कुछ और नहीं परूस्ती सिवाए नफरत के न्यूस क्लिक में हम अपनी जिम्मेदारी समझती हुए लोगों के मुद्धे आप तक पहुँचाते हैं और वही मैं इस रिपोर्ट के जरिये भी कर रहा था और आगे भी करता रहूँगा मैं डरूँगा नहीं दोस्तों क्योंकि मेरी ताकत आप लोग हैं आप जो कि न्यूस क्लिक की दर्शक हैं जो न्यूस क्लिक से जुड़े समबाद में बहुत ही सकारात्मक रूट से शामिल होते हैं इन में से कुछ बहुत ताकतवर लोग हैं अगर कोई कमजोर होता कोई भटका हुआ होता तो मैं उसे माफ कर देता क्योंकि जिन चार लोग की गिरफ्तारियां मैंने एक महिने पहले कराई थी, उनमें से दो लोग को मैंने तीन लोग को माफ कर दिया था, मगर अब नहीं कर देवाला हूं